सबसे पहले ना इसकी जम देखो आपको मार्खोर बक्री की याद दिला देगा दोस्तो फुल एक्टिव और माशालला तंदुरूस्त बक्रा है ओके इस बक्री की अमनों डिटेल शेयर करेंगे है दोस्तो वेलकम तो माई यूटूब चैनल फार्मिंग अफशा दोस्तो अच्छा होना उसके साथ जो रोमन नोस और कान और सिंक के होते वह अच्छे होते ताकि अगर आप ब्रीडिंग इद परपस के लिए कर रहे हो तो बच्छा अच्छा जाए उसके इलावा जो है वह उसका फादर और उसकी मदर अच्छी होना चाहिए तो इस बक्रे में बच्छा लेते हो ना तो जंगलों में क्या होता है सम्टाइम आप बक्रा लेने में दुशार दिन पसंद करने में सोस्ते हो आगे पीछे तो उससे में हो सकता है बक्रा वह बिग भी चाता है तो जब या बक्रे की डील करें जो भी ट्रेडर आप उससे बोलो के भाई मैं आज डील कर रहा हूं तो मुझे आज लाइफ वीडियो कॉल पर वह बक्रा देखना है यह पहली कंडिशन अब याद रखो तो अब जो भी आगे के मतलब डिफिकल्टी साती है उससे बचे रह सकते हैं अब अब हम इसी कोर डीटेल पर बात करते हैं दोस्तों प्योर अच्छा है तकरीबद 50 केजी के आसपास का है 50-55 केजी लिए पचास केजी ही माने खाने पीने में अच्छा है चलने फिरने में अच्छा है और फीचर्स वगेरा तो आपके सामने बक्रा खुद बखुद दिखा रहा है तो जो भी भाई एक अच्छा कॉलिटी वाला बक् अगेन कहूंगा कि अच्छी कॉलिटी आपको जो जंगल में मिलती है सम टाइम वो बीग भी जाती है तो इसलिए हमेशे प्रिकॉशन लेने जब भी डील करो एक लाइफ वीडियो कॉल पर बक्रा देख लो और बक्रा कैसा लगा मेरेको एटलीस कमेंट करके बताओ थांच प्रची कम वा गरेख